नसों में कमज़ोरी आ गई है, खून गाढ़े होने की समस्या है, पेट में कीड़े हो गए हैं या आपकी नाड़ियों में ब्लॉकेज की समस्या हो गई है। आज आपके लिए एक ऐसी औषधि के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ दोस्तों, जो आपको जॉइंट पेन, गठिया, अर्थराइटिस से राहत दिलाएगी। खांसी की समस्या है, डाइजेशन ठीक तरह से नहीं होता है या फिर हाई बीपी की समस्या है, इन सारी चीज़ों को दूर करेगी ये छोटी सी औषधि। हम सब के रसोई घर में मिलने वाला ये जो लहसुन होता है, आज मैं आपको इसके कई गुणों से परिचित कराने वाली हूँ कि ये कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। गार्लिक का सेवन कई तरीके से किया जाता है। आप बोलेंगे अरे हम तो रोज़ सब्जी की ग्रेवी में डालते हैं। जी नहीं, आपको इस तरह से लहसुन को नहीं खाना है, तेल में तलकर नहीं खाना है आपको। आप अगर दो कच्ची कली लहसुन को खाते हैं तो आप सौ बीमारियों से बच सकते हैं। कच्ची कली खाना पसंद नहीं है तो हल्का सा लहसुन को भून लीजिए, सेक लीजिए और फिर खाइए। तेल घी में तल कर नहीं खाना है, ताकि इसके जो पोषक तत्व हैं वो बिल्कुल वैसे ही बने रहें और आपको गार्लिक खाने का भरपूर फ़ायदा मिल सके। खून गाढ़े होने की समस्या, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की समस्या, हार्ट से जुड़ी हुई सभी बीमारियों को दूर करता है कच्चे लहसुन का सेवन। यदि आप यंग एज के हैं तो आप दो से तीन कली लहसुन खा सकते हैं। तीस से चालीस साल के हैं तो दो से तीन कली आप आराम से खा सकते हैं। हाँ, अगर आप वृद्धावस्था में हैं तो क्या होता है दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र होती जाती है हमारा डाइजेशन कमज़ोर होता जाता है, हमारा पाचन कमज़ोर होता जाता है। इसलिए आप केवल दो कली लहसुन का खाएं यदि आप पैंतालीस पचास साल के हैं तो, ताकि आपको हजम हो जाए। भुना हुआ लहसुन खा सकते हैं। अगर बहुत से लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है, लहसुन खाने के बाद बैड स्मेल आती है मुंह से, तो इसलिए आप हल्का सा इसे सेक लीजिए, आपको इसकी बैड स्मेल बिल्कुल नहीं आएगी। जैसे कि मैंने ऐसे सेक के दिखाया, देखिए छिलका उतारने के बाद भी इसमें काले काले जो चित्ते हैं ना, वो इसकी बैड स्मेल को दूर करेंगे थोड़ा सा भुनने के बाद। दो से तीन लहसुन की कलियों को, अगर लहसुन की कलियां बहुत बड़े-बड़े साइज़ की हैं तो केवल दो कलियों का इस्तेमाल करें। अगर छोटे साइज़ की कलियां हैं तो तीन छोटी कलियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह लीजिए, खाली पेट लीजिए, हल्के गुनगुने पानी के साथ लीजिए, ठंडे पानी के साथ नहीं लेना है। काट लिया है, बढ़िया हल्का गर्म पानी कर लीजिए और बस दो कली लहसुन की अगर सुबह खाएंगे ना, इससे आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा, आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करेगा, शरीर में जमी हुई चर्बी मोम के जैसे पिघलने लगेगी यदि कच्चे लहसुन को उठते साथ खाते हैं तो। चाय कॉफ़ी पीने से आधा घंटा पहले आपको दो कली लहसुन की गर्म पानी के साथ खाना है।
इसके अलावा जो बीपी के पेशेंट हैं, जिन्हें पूरे समय हाई ब्लड प्रेशर रहता है, उन्हें भी सुबह के समय खाली पेट कच्चे लहसुन का सेवन करना चाहिए, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाएगा। कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी में भी ये फ़ायदेमंद है। कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है कच्चे लहसुन का सेवन। दिल से जुड़ी हुई बीमारी के खतरे को टालता है कच्चे लहसुन का सेवन। हमारे हार्ट को मजबूत बनाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके अलावा हमारे वेट लॉस में भी ये मदद करता है। मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होता है और साथ ही साथ जो लोग जिम जाते हैं ना दोस्तों, जिन्हें अपने मसल्स को स्ट्रांग करना है, उन्हें भी दो कच्चे कली लहसुन का सेवन ज़रूर करना चाहिए। नाड़ियों में बह रहे खून के प्रवाह को कंट्रोल करता है और नाड़ियों में अगर ब्लॉकेज की समस्या है तब तो ज़रूर खाएं। बच्चों को पेट में कीड़े हैं तो एक चम्मच शहद में एक लहसुन की कली को बारीक बारीक काट लीजिए और शहद के साथ बच्चों को दे दीजिए। पेट के कीड़े की समस्या बिल्कुल समाप्त हो जाएगी। आप भी ले सकते हैं शहद के साथ, क्योंकि एकदम कच्चा खाते नहीं बनता है, थोड़ा स्ट्रांग होता है लहसुन, इसलिए आप भी इसे शहद के साथ ले सकते हैं। जो डायबिटिक पेशेंट हैं वे बिल्कुल भी शहद के साथ इसे नहीं लेंगे, वे केवल कच्चे कली को चबा चबा कर खा लें, काट के खा लें हल्के गुनगुने पानी के साथ। इससे आपका हाजमा भी दुरुस्त होगा, पेट से जुड़ी हुई कई बीमारियां दूर होती हैं, हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है, हमारे शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालता है कच्चे लहसुन का सेवन। भून कर खाएं, कच्चा खाएं, शहद के साथ खाएं या पानी में उबाल कर भी खा सकते हैं। कैसे? इसके लिए एक गिलास पानी लीजिए, दो से तीन कटी हुई लहसुन की कलियों को डालिए, इस पानी को अच्छी तरह से बॉईल कर लीजिए। बॉईल करने करें ताकि लहसुन की सारी गुडनेस इस पानी में आ जाए। सुबह उठिए और इस पानी को पी लीजिए। चाहे तो उबले हुए जो लहसुन रहेंगे आपके, उसे चबा कर खा लीजिए, पानी को आप पी सकते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं कि लहसुन को काटा और तुरंत खा लिया, थोड़ी देर काटने के बाद लहसुन को पाँच एक मिनट ऐसे ही रहने दीजिए ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा गुडनेस आ सके। उसके बाद खाइए, काटते साथ मत खाइए, कुछ मिनट, एक दो मिनट तो ज़रूर रखिए, फिर खाइए आप, तो ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा आपको। इसके पोषक तत्वों में और ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाती है। तो लहसुन को उबाल कर लहसुन का पानी पी सकते हैं, फिर बचे हुए लहसुन को खा सकते हैं आप। इससे आपको मुंह में जो बैड स्मेल, बुरी गंध आने की समस्या है वो भी नहीं होगी। सुबह लेना है, खाली पेट लेना है, चाय कॉफ़ी पीने से पहले।
ब्लड क्लॉटिंग की समस्या में बहुत फ़ायदेमंद है। किन्हें नहीं लेना है लहसुन, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग जिनके शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, आप कह सकते हैं गर्म तासीर वाले इंसान को लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है, उन्हें भी लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपका लीवर कमज़ोर है तो भी लहसुन का सेवन ना करें, डॉक्टर से परामर्श करने के बाद ही लहसुन का सेवन करें। जो प्रेग्नेंट लेडी है या जो फीडिंग कराने वाली माता हैं, वे भी कच्चे लहसुन का सेवन बिल्कुल भी ना करें। आप चाहें ना तो लहसुन को कूट कर खा सकते हैं, आप लहसुन की कच्ची चटनी बनाकर खा सकते हैं। आपको इसे ग्रेवी में डालकर, तेल में तलकर, घी में तलकर नहीं खाना है। जो कच्चा लहसुन होता है वो हमारे शरीर के लिए एक औषधि के जैसा, दवाई के जैसा काम करता है। डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदेमंद है। जो मधुमेह के रोगी हैं उन्हें भी एक से दो कली लहसुन की ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है और साथ ही साथ पेट से जुड़ी हुई सारी समस्याएं दूर होती हैं। मैंने जैसा बताया, पेट के कीटाणुओं को खत्म करता है, हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। जिन्हें नसों में कमज़ोरी आ गई है, जिन्हें खून गाढ़े होने की समस्या है या हार्ट ब्लॉकेज की जिन्हें समस्या है, उन्हें भी कच्चे लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके साथ ही साथ मेथी का पानी भी आप सुबह उठकर पी सकते हैं। आधा चम्मच फेनुग्रीक सीड को एक गिलास पानी में रात भर भिगा कर रखिए। सुबह उठकर छानकर मेथी का पानी पीने से भी आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आता है, आपके हार्ट को मजबूती मिलती है, कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। इसके अलावा वज़न को घटाने में भी आसानी होती है। तो मेथी का पानी भी आप छान कर ले सकते हैं हल्का गर्म करने के बाद। मेरा परिवार कमेंट करके ज़रूर बताएं इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks बोल सकूँ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।